आदर आदाब अभिनंदन आभार।
बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल movie metaphors में और avatar universe के इस नए एपिसोड में। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि आप avatar universe से रिलेटेड सभी चीज़ों के बारे में इस चैनल के थ्रू जान सकते हैं। मैं अब तक ऑलरेडी ग्यारह वीडियोस बना चुका हूं जिसमें मैंने काफ़ी कुछ कवर किया है और आप avatar universe explained नाम की प्लेलिस्ट को आई बटन में क्लिक करके एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे toruk makto के बारे में। हम जानेंगे कि तोरुक यानी कि ग्रेट लियोनोपैट्रिक्स की हिस्ट्री क्या है और हम साथ ही इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि कैसे जेक सुली एक toruk makto बनता है। तो अब और ज़्यादा सस्पेंस ना बनाते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। toruk makto की उपाधि उसे मिलती है जो सक्सेसफुली इस ग्रेट लियानोपेट्रिस के साथ बॉन्ड बना के उसे राइड कर लेता है। ग्रेट लियानोपेट्रिस का मतलब नावी लैंग्वेज में तोरुक होता है और तोरुक का ट्रांसलेशन होता है लास्ट शैडो। ऐसा इसलिए है क्योंकि तोरुक अपने विक्टिम के ऊपर से अटैक करता है और जब तक इसका विक्टिम कुछ समझ पाए तब तक ये उसका काम तमाम कर देता है और सिर्फ इसकी शैडो ही विक्टिम को मरने से पहले दिखती है एंड हेंस इसका नाम लास्ट शैडो यानी कि तोरुक पड़ जाता है। और ये इतना खतरनाक होता है कि माउंटेन बैंसी जैसे स्पीसीज को भी ये हंट करता है। नावी के लिए तोरुक किसी लेजेंड से कम नहीं है और उनके डांस, सॉन्ग्स और कई कल्चरल प्रैक्टिस में तोरुक सेलिब्रेट किया जाता है। नावी ये भी मानते हैं कि toruk makto वही बन सकता है जिसका दिल बहुत मजबूत है और जिसके मन में नावी के लिए अत्यंत प्रेम भाव है। अब तक सिर्फ छह लोगों को ही toruk makto की उपाधि मिली है, जिसमें लास्ट था जेक सुली। अगर सबसे पहले toruk makto की बात करें तो वो था एन2, जो कि नावी के ओमातिकाया क्लैन का मेंबर था। जब एन2 15 साल का था तो ओमातिकाया क्लैन के सैमन ने एक विजन देखा जिसमें वो देखता है कि कैसे एक वॉल्केनो के फटने के कारण ट्री ऑफ सोल्स डिस्ट्रॉय हो जाएगा, जिससे नावी का उनका डाइटी eywa से कनेक्शन खत्म हो जाएगा। मैंने ट्री ऑफ सोल्स और eywa दोनों पे ऑलरेडी एक एक वीडियो डिटेल में बनाई है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। अभी के लिए मैं आपको इतना बता देता हूँ कि ट्री ऑफ सोल्स वो जगह है जहाँ से नावी का eywa से कनेक्शन सबसे क्लोजेस्ट होता है। तो एन2 और उसका एक दोस्त इस प्रॉब्लम से निपटने का सॉल्यूशन खोजने लगते हैं और फिर उन्हें ट्री ऑफ वॉइसेस के जरिए एक प्रोफेसी सुनाई देती है जिससे उन्हें पता चलता है कि वो जायंट बीस्ट तोरुक की मदद से इस समस्या का निवारण कर पाएंगे। और तोरुक को टेम करने के लिए उन्हें पांच आर्टिफैक्ट्स की जरूरत होगी जो नावी के पांच डिफरेंट क्लैन से मिलेगा। तो सबसे पहले टोरुक का एक मिनिएचर फिगर उन्होंने अपनी ओमातिकाया क्लैन से पोजेस किया, फिर उन्हें तावाकामी क्लैन से ट्रैंक्विल सीड नाम का दूसरा आर्टिफैक्ट मिला, फिर उसके बाद उन्हें अनुलाई क्लैन से म्यूजिकल बोन मिला और अंत में कुकुनन क्लैन से हॉर्समैन्स मास्क मिला। और इस तरह से उन्होंने पांचों आर्टिफैक्ट को हासिल कर लिया और कुकुनन क्लैन की मदद से वो हेलेलुया माउंटेन्स गए जहाँ पे तोरुक के मिलने की उम्मीद थी और संजोग से वहाँ पे उन्हें तोरुक दिख भी जाता है। अब उनका प्लान ये था कि एन2 का दोस्त तोरुक को टेम करेगा क्योंकि वो एन2 से ज़्यादा बढ़िया हंटर और फाइटर था, बट किस्मत का खेल ने कुछ अलग ही मोड़ लिया और एन2 का दोस्त बैडली इंजर्ड हो जाता है और फिर इस तरह से एन2 पे तोरुक को टेम करने की जिम्मेदारी आ जाती है। वहीं इसी वक्त वॉल्केनो फट जाता है और उसका लावा ट्री ऑफ सोल्स की तरफ बढ़ने लगता है। तो सभी नावी एक पत्थर को डिस्ट्रॉय करके पानी के रुख को लावा की तरफ मोड़ देते हैं। इससे कुछ देर तक लावा का प्रवाह रुक भी जाता है, बट वो जल्दी तेजी से फिर ट्री ऑफ सोल्स की तरफ बढ़ने लगता है। पर जब तक वो ट्री ऑफ सोल्स को ज्यादा नुकसान पहुंचा पाता तब तक एंटू टोरुक पे बैठ के वहां आ जाता है और ट्री ऑफ सोल्स को बचा लेता है और इस तरह से एंटू नावी के इतिहास का पहला toruk makto बन जाता है। वहीं नेत्री का great great grandfather fifth toruk makto होता है और जिस टाइम पे वो toruk makto बनता है उसे Navi time of great sorrow से संबोधित करते हैं। और अंत में हम जानते ही हैं कैसे अवतार मूवी में जेक सुली चालाकी से toruk makto बनता है। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि तोरुक अपने विक्टिम को अपनी लास्ट शैडो दिखाता है और उनके ऊपर से अटैक करता है। और क्योंकि तोरुक किसी और के लिए खुद हंट नहीं होता है और इनफैक्ट उसकी बॉडी की एनाटॉमी भी ऐसी है कि उसके लिए ऊपर देखना बहुत डिफिकल्ट है, तो जेक तोलुक की इसी कमजोरी का फायदा उठाता है और तोलुक के ऊपर से उस पर छलांग लगा के अपने क्यू को उससे कनेक्ट कर लेता है और इस तरह से वो सिक्स toruk makto बन जाता है। तो यही था पूरा इतिहास और वर्तमान toruk makto का। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।